खान को किस परकार से हमला किया अब दादा का नहा भारी पड़ गया और उस सुल्तान की पूरी टुकडी को तहस नहस कर दिया लेकिन एक हरामी और था अब्दुल नभी जिसकी एक टुकडी फिरोजपुर जिरका में छुपी हुई थी जैसे ही उसके पास ख़वर गई कि एक कानहा नाम का एक वबर सेर बीस चड़ गया और उसने हमारे पूरे तुकडी को तेहस नहस कर दिया है तो जिरके फ्रोजपुर की तुकडी भी गाउन में आ गई और उन्होंने तखाद आजा जाएक गिए और विलाब कर रही है और दी आजमा रहा रही है कि काना कहीं आगे जाके तुटगमगा तो नहीं जाएगा किस परकार से काना का निया किस परकार से क्या लिखाए कि कहने लगी कि है कानहा तेरी देश को बहुत जरूरत है तू ऐसे ही विर्थ है जान मतगवा और इनका कहा मान ले कि योद्धा तो और भी बतेरे हो जांगे इस धरती पर पर कानहा इस धरती को इस देश को दोबारा नहीं मिलनेगा और अपनी बात के द्वारा क्या कहती है भला वो का नहां बेटे आज मन जा वो भाई वो कानी जरूरत तेरी देश को जान खपावे मत नारे वो काना बेट आज मन जा वो काना बेट आज मन जा वो कानी जरूरत तेरी देश को जान खपावे मत नारे वो कानी जरूरत तेरी देश को जान खपावे मत नारे वो कानी जरूरत तेरी देश को जान खपावे मत नारे रोताई का, रोताई का, रोताई का सूरज छिप जा पूट बाद लोकी आरे वो कानी जरूरत तेरी देश को जान खपावे मत नारे तुझा धरंगी रक्षा करनी जान खपावे मत नारे वो कानी जरूरत तेरी देश को जान खपावे मत नारे वो कानी जरूरत तेरी देश को जान खपावे मत नारे वो देड़ाका के ही मां, वो सिंगनी अपने शेर बेटे को समझाने लगी उसके मन को भापने लगी कि बेटा तु इसलाम धर्म कबूल कर ले ये मुगल तुझे लेजा करके कतल कर देंगे मेरे बेटे मेरे लाल तु हार मान ले लेकिन दादा कानहा अपनी मा की एक एक बास सुनता रहा अगली बात के मात्यम से क्या कार क्या लिख दिया आज तिरे मरने ते काना रे आज तिरे मरने ते काना रे अध्योर अंधिरा ओजागा धरम सनातन मिट जागा योर उजड़े राओजागा नेरा पहारत मा की गोते हो खाली ठरे अर झेड़ा हो जागा काली राते हिंदों की मुगलों का सवेरा हो जागा काली राते हिंदों की मुगलों का सवेरा हो जागा तरत भते रहो जागा अच्छाव मत नारे और गाणी जारो नाते तरी देशको यान गापाव मत नारे तरी देशको यान गापाव मत नारे हो... और रोटाई के और भी लाल वहां खड़े थे और भी माताय देने जब दादा काना को उन पाजियों ने पकड़ रखा था जंजीरों में जखड़ रखा था और भी लोग देख रहे थे वो मा अपने बेटे से किस परकार से वारता कर रही थी लेकिन उस मा का ये मतलब नहीं था कि मेरा बेटा इसलाम धरम कबूल करे बस उस काना के मन को जानना चाहती थी कि मेरा बेटा आगे जाके कमजोरता नहीं पढ़ जायेगा उन मुगलों के आगे जुखतों नहीं जाएगा अगली बात के माध्यम से उसके साथ भी समझाने लगे और बात को बताने लगे कि काना हम जैसों का मरना कोई बात नहीं लेकिन काना तेरी बहुत जरूरत इस देश को हैं हम तेरे नेत्रतम में एक बहुत बड़ा काम करना चाहते हैं तू अगर जिद्दा रहेगा तू कोई बात नहीं तू इनका बात मान करके तू हमारा नेत्रतम करना अगली बात के माध्यम से सबश्च करते हुए ख्यालिकर क्या के लिए और जाजा काना की वीरगाधा पर सौर में लडे पटवारी जी पाड़ी से दो सो रुपे मन्नी पाड़ी का चोटए भाई तरुन रावत और सौर्पे मन्नु पाड़ी का ही चोटए बाई दूसरा भाई सौरब रावत 500 रुपे अर्जुन देवतिय पलवल पांचू बेदीबक ठाकरान पलवल और पांस योएक रुपे हमारे अटोहा गाम से बड़े भाई बन राम जोहां जी के सकुतर धीराच अटोहाँ जी हमारी पाल्टी का माह करें हथ रहा जहता मेना है guaranteed मेरा नाम अमर हो जागा अपना धर्म निभाने से मेरा नाम अमर हो जागा अपना धर्म निभाने से मागी लाट बचाने से परकाना ना मिले तेसको एक बार मिट जाने से ये फरकाना न मिले देश को ये दमार बिट जाने से ये रगाने ते हरे राम बैस ले तोस दिलाव मत नारे ये गणी जरूरत तेरी देश को जान घपाव मत नारे गणी जरूरत तेरी देश को जान घपाव मत नारे गणि जरूरत तरी देश को जाने हमावे मत नाये